हेलो कैसे हो आप आज मैं आपको चिकन के क्रेसीब दिखाने वाली हूँ चिकन टॉफी छोटे से लिके बड़े तक सब को पसंद आएगी देखेंगे चलो साम अगरी क्या लगता है यह बॉनले चिकन तलने के लिए तेल ज्यादा लगता है कम निकाली मने लसून ब्रेड क्रम्स अंडा कॉन फ्लावर नमक और काली मीन इसको मिक्सर में से निकालेंगे यह बॉनले चिकन है इसका किमा करना है और बहुत बारिक में करना है इसके आंदे गार्ली दालना है गार्ली दालेंगे टेस्ट के मूता भी सॉल्ट नमक डालोंगी आदा चम्चा यह ब्लाक पेपर काली मीरी है यह आदा चम्चा अभी इसको चिकन को हम बारी करेंगे मिक्सरम दाल के इसमें हम एक आटर दालेंगे अब इसको कराएंगे अभी हम इसमें टेस्ट के मुताबी नमक दालेंगे आजा चमचा नमक दालेंगे थोड़ा और काली मेली दालेंगे थोड़ा सा अभी इसमें पॉप जाओ दालेंगे दो चमचा नमक दालेंगे थोड़ा नमक दालेंगे थोड़ा नमक दालेंगे हम और स्टीम करने के लिए पानी रखेंगे क्या सा नमक करते हैं इसमें निकालेंगे इसके अंदर स्टैंप रखारे हम इसको तेल से ग्रीस करेंगे और जो मिक्षरी चिकन के इसमें दाल के स्टीम करेंगे हम इसको 10 मिनित के लिए मैंने फॉड बदल दी है यह थोड़ा सा पतला लेर आने मंगता है इसलिए मैंने फॉड़ा पड़ा दी हूँ नी जसाल करेंगे स्टागी हम इसको स्टीम करने के लिए रखेंगे प्रश्ट पर एक प्लेट जटींगे ताकि इसमें पाली नजाए और इसमें जट रखेंगे पाली नजाए और इसको स्टीम करने दस मिनित के लिए अब इसके ट्रीज बनाएंगे देखो ठंका होगा है इसके पीज बनाएंगे हां ऐसे टौफी बनाना है और अगर टूत्मिक लगाना है तो हम लंबे लंबे ऐसा तलने के बार असा लगाएं तो बच्चे शॉक सिखाते हैं यह लंबे लंबे मैं तलने के लिए इसमें तेल दाली हूँ और हम अभी अंडा प्याटेंगे यह ऐसा भी खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है बच्चे अच्छी खाते हैं और ब्रेड कम से हम इसमें अंडा दालेंगे अभी एक अंडा दालेंगे एक दालेंगे अभी आले दालते हूँ इसमें दालेंगे यह इरानी स्टाइल है इरानी स्टाइल में चिकन जब उबाल के उसको मसाल लगाते है इसमें डुबा के तलते है पसाई में कर्फ्यूम हम आप इसमें डुबाएंगे इसमें कोट करेंगे यह इस ऐसे हलाएंगे और इससाब कोट हो जाता है इसको हम फ्राइ करेंगे ब्रण हो गए हमा भी प्रेट में निकालेगे टिकन टॉफी तयार हो गई है और यह बहुत पाउस्टिक है और इसको डिनर में बना सकते हैं इसको दिनर में बना सकते हैं अबमेथ पर्णक बना सकतै है बच्चों के लिए बड़े पाउस्ब्स बना सकते है अब इसके टेस्स करेंगे मेरे फोता और और हूचे ज मह रहसन और जिस्च करेंगे कोमें बताइए और करके एंजय के ये और थैंक यू पर वाचिंग माई रेसिपी